Hello my dear students, so plant kingdom में आज हम लोग पढ़ेंगे next division के बारे में that is teridophytes You know इससे पहले हम लोग algae complete कर चुके हैं, bryophytes हमने पढ़ा जिनने amphibians of plant kingdom कहा जाता है और अब है third division that is teridophytes Teridophytes जो हैं वो बहुती ornamental plants हैं, बहुती सुन्दर plants हैं और ये भी na bryophytes की तरह shady places पे रहना prefer करते हैं, उसका कारण क्या है वो अब हम आगे पढ़ेंगे But do remember teridophytes भी bryophytes की तरह shady places पे ही रहते हैं mostly आपने कई बारा अगर कभी malls वगरा में घूमने गए होंगे या कई जो indoor plants होते हैं उनमें ये बड़े famous हैं, इनमें जो सबसे advanced group है teridophytes का, उनको commonly ferns कहा जाता है तो उनमें इस तरह की बहुती सुन्दर leaves होती हैं, इसलिए इनको ornamental purpose के लिए और बहुती कम धूप में भी ये grow कर जाते हैं तो indoor plants की तरह भी इनको काफी use किया जाता है, बट यह मसमझना कि सारे indoor plants ferns ही होते हैं, indoor plants में बहुत सारे in geosporms भी हैं बट yes, ferns are also one of them, clear? चलिए, तो मिलवाते हैं आपको teridophytes से, the teridophytes include horse, tails and ferns, देखो अब यह horse tails क्या हैं भई, ferns तो फिर भी तुमने सुन रखा होगा, teridophytes, वैसे तो teridophytes में चार classes आती हैं बट उन में से, जो दो सबसे common हैं, जो सबसे जाधा देखने को मिलते हैं, उन में से एक तो ferns है, और एक horse tails भी होते हैं horse tail का picture देखो, यह देखो, यह इस तरह के, बिल्कुल जैसे horse tail होती है, बिल्कुल उस तरह के दिखते हैं यह, तुमारी NCRT में भी फोटो दिये हैं, इनकी यह रहे अलग अलग type के होते हैं, horse tails में भी, तो this is also one of horse tails, जैसे इसका नाम है, इकवी सीटम, यह कौन सा plant है, इकवी सीटम, नीट में बहुत आता है, options में, तो ध्यान रखना आप लोग, ठीक है, यह इकवी सीटम हो गया, यह दोनों आपकी बुक में ferns के diagram है, these are ferns, अलग होती है, अब वैसे देखो, teridophytes जो है ना, वो पूरी तरह adapted है land के लिए, dryophytes में तो क्या था, हमने कहा था कि वो land पर रह सकते हैं, sexual reproduction के लिए उनको water चाहिए, तो वैसे ही teridophytes में भी ऐसा है, कि वो land पर रहते हैं, और sexual reproduction के लिए इनको भी water चाहिए, लेकिन इनको most adapted plant, म क्योंकि they have xylem and phloem, अगर ये थोड़ी जादा लंबाई की भी होंगे, तो भी इनमें transportation के लिए xylem and phloem present है, तो food का, पानी का transport ये easily कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि plant पूरा पानी में ही डूबा रहा है, completely aquatic हो, ठीक है, तो NCRT में दे रखा है, very very important statement, ये देको इसको highlight करना आप लोग की, evolutionary, they are the first terrestrial plants to possess vascular tissue xylem and phloem, evolutionary अगर हम देखें तो वैसे first terrestrial plant कौन है, ब्रायोफाइट, बट अगर आप से पूछे first terrestrial plant having vascular tissue, तो फिर आपका answer हो जाएगा, teridophytes, ठीक है, now, teridophytes के economical significance जादा नहीं दिया है, they are used for medicinal purpose, कही सारे जड़ी बूटियां वगरा, herbs इन से मिलते हैं, and yes, plants हैं तो soil binders तो होंगे होंगे, okay, they are also frequently grown as ornamental plants, okay, now, यह हमने पड़ी लिया, you shall study more about these tissue, यह जो xylem phloem में उसके लिख रखा है, तो statement जाने दो, the teridophytes are found in, अब इनका habitat highlight करो, कहां मिलते हैं teridophytes, cool, damp, shady places, पे mostly रहना प्रिफर करेंगे, just like bryophytes, ठीक है, यहां पर हम लिख लेते हैं इसका कारण, क्यों यह प्रिफर करते हैं इन पर रहना, आपके NCRT में दी आए, देखो, अभी आगे, जब हम पढ़ेंगे न, तो NCRT में एक point आएगा इसी में, कि इनका जो gametophytic stage होती है, इनका life cycle बताऊंगे, मैं अभी आपको, उसमें जो gamet constructed to narrow regions, कि होता क्या है, कि जैसे आपको ध्यान होगा, मैंने आपको बताया था, कि जो teredophytes हैं, बचो, यह 2N plants होते हैं, यह आपने यहां पर शुरू में लिख लेनी है, यह बात, जो आपके NCRT में है, कि यह दोनों तो N है, और यह तीनों 2N है, clear, बट अगर seeds के according divide करें, त मैं आपको बता चुकी हूँ, कि जो plants deployed होते हैं, उनकी main plant body को आप क्या कहते हो, बताओ, उनकी main plant body को आप कहते हो, gametophyte, तो यह जित्ते भी diagram, sorry, not gametophyte, sporophyte, तो यह जित्ते भी diagrams आपको दिख रहे हैं, यह सब sporophytic body है, yes or no, क्यों, क्योंकि teredophytes कैसे होते हैं, deployed, तो deployed plants में main plant body कैसे होती है, sporophytic, तो यह इनकी deployed plant body हुई, है ना, यानि जब यह life cycle शुरू करेंगे, तो sporophytic stage में spores बनेंगे, spores से, जब spore गिरेगा, तो germinate करके क्या बनाएगा, सोचो, सीधा नया plant बना देगा क्या यहाँ पर, हमने alger bravophyte में क्या पढ़ा था, कि जब spore मिटी में तो spore सबसे last में बना था, और spore से नया plant बन गया था, बट यहाँ तो शुरूआत में ही spore बन गए, तो यहाँ पर अब life cycle में एक बहुती different pattern आपको देखने को मिलेगा, कि यहाँ पर जब spore बनेंगे और वो गिरेंगे, तो spore से सिधा नया plant नहीं बनेगा, पहले spore से ए बाद में sex organs बनेंगे, fertilizations आयगा, फिर उससे नया plant बनेगा, ठीक है ना, तो वो जो gametophyte बनता है ना इनका spore से, उस gametophyte के लिए बहुत जरूरी है कि वो तभी बनेगा, तभी grow करेगा, जब कैसी conditions होंगी, cool, damp, shady places to grow, यह जो इनकी main plant body है, जो sporophytic body है, वो तो कहीं भी फि specific requirement है, कि वो तभी grow कर सकता है, जब वहाँ पर cool, damp and shady place हो, तो इसलिए यह उनी regions में सबसे ज़्यादा मिलते हैं आपको, जिन regions में कम धूप पड़ती है, थोड़े shady regions है, बाकि ऐसा नहीं है, कि बहुत राजस्तान बहुत dry climate है, तो यहां ferns मिलेंगे यह नहीं, बहुत सार करते रहेंगे, sexually reproduce ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है, clear, और दूसरी need क्या है, इनको भी bravophytes की तरह fertilization के लिए water चाहिए ही चाहिए, यह भी अपने sperms को, अपने enterzoids को पानी में डाल देंगे, पानी में वो swimming pool की तरह, पानी की बूंद है, कुछ भी उसको swimming pool की तरह use करके female तक ध्यान रखना है आपको, कि जो teridophytes का habitat है, वो भी cool, damp and shady places तक limited है, दो, यहाँ पे एक line दिखिए, दो, some may flourish well in sandy soil conditions, कुछ हैं, जो sandy soil conditions में भी grow कर लेते हैं, ठीक है, बट अगेन वही अगर वो sandy soil condition में grow कर भी रहे हैं, तो भी वो अपना gametophyte तभी बना पाएंगे, जब उस area में shade मिलेगी, clear है, आगे बढ़ें, next क्या दिया है teridophytes के बारे में, next point दिया है, you may recall that in bryophytes, ज्यान है, the dominant phase is the gametophyte, bryophytes क्योंकि N होते हैं, तो महाँ पे dominant stage भी N ही होगी, gametophyte ही होगी, however, very very important, however, in teridophytes, the main plant body is a sporophytic one, ठीक है, यह बिलकुल, समझने वारी चीज़ें, कोई रटने जैसी चीज़ नहीं है, समझने वारी चीज़ें कि teridophyte 2N होते हैं, तो main plant body भी 2N होगी, और plants में हम 2N structures को क्या कहते हैं, sporophyte कहते हैं, अब यहाँ पर teridophytes में आपको well differentiated body मिलेगी, तो yes, they have true root, true stem and true leaves, यहाँ पर सारे true structures होते हैं, anatomically इनका root stem leaves and joss pumps के जैसा ही थोड़ा बहुत है, clear, then, these organs possess well differentiated vascular tissue, उनके पास xylem phloem भी है, तो यह advancement हो रहा है, evolution हो रहा है, now, अब leaves के बारे में एक point दिया है, देखो, अब डायग्राम से बताती हूँ मैं, कि जो teridophytes हैं, उनमें यहाँ तो बहुत छोटी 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 ली देख रही है आपको, यह silaginela का diagram है, silaginela, ठीक है, या तो इनमें छोटी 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 leaves होती है, या फिर इनमें बड़ी-बड़ी leaves होती है, जैसे कि ferns में देख रहा है, तो यह देखो, मैंने आपको जो real diagram दिखा है, तो silaginela में छोटी-छोटी leaves है, जबकि ferns वगर में comparatively बड़ी leaves होती है, तो यहाँ पर क्या लिखा है, NCRT में, कि जो leaves है, teradophytes में वो दो तरह की है, आर इधर small, अगर small है तो उनको कहेंगे microfils, या फिर large है, तो उनको कहेंगे macrofils, ठीक है, large का example है ferns, small का example है silaginela, भूलना नहीं आपको, questions आते हैं, ठीक है, now, sporophyte की अ कि इस main plant को spores बनाने, तो जैसे bryophyte में तो क्या होता, footsita capsule बना था, और capsule में spore बने थे, यहां तो main plant को इस spore बनाने, तो spore बनाने के लिए, इनके पास कुछ structures तो होने चाहिए, कुछ bag होने चाहिए, जिनके अंदर ये spore बनाएंगे, तो उन bags को कहते है, sporangia, मैंने बड़ी beautiful से picture से दिखाती हूँ, देखो, इसमें क्या होता है, कि generally, जो ferns है ना, जिन पर बड़ी-बड़ी leaves है, अभी मैंने आपको क्या बताया, ferns में बड़ी-बड़ी leaves है, है ना, तो जो ferns हैं, जिनके पास बड़ी-बड़ी leaves है, वहां पर क्या होता है, सीधा leaves के उपर ही, कुछ छोटे-छोटे आपको ऐसे orange color के अलग लग colors के structures दिखने लगते हैं, यह जो आपको structure दिख रहा है, इसको कहते है, सोराय, क्या कहते है, सोराय, and what is सोराय, यह सोरस भी कहते है, सोराय is a group of sporengia, छोटे-छोटे bags है, sporengia के उन bags के group को कहते है, सोराय, अगर स स्पोर बनेंगे, बैक फट जाएंगे, और स्पोर मिट्टी में गिर जाएंगे, अभी कोई fertilization fusion कुछ नहीं हुआ, भी gamit बने ही नहीं है, सीध हमें plant body ने क्या बना लिए, सोराय बना लिए, सोराय is the aggregate of sporengia, जिसके अंदर spore बन गए, और spore से पहले sporic meiosis हुआ ही हुआ ह या फिर दूसरा तरीका क्या है, स्पोर बनाने का देखो, most of teridophyta तो इस तरह से reproduce करते हैं, कुछ teridophytes में sporengia ना बनके, cones बनते हैं, cone-like structures, इनको आप simply cones भी बोल सकते हो, या इनको strobellae भी बोलते हैं, strobellae, या इनको lax भी बोलते हैं, तीनो एक ही structure के नाम है, ठीक है, क बहुत सारी ऐसी leaves थी, ऐसी leaves जो spore बनाएंगी, उनको sporophylls कह सकती हूँ क्या मैं, जैसे यहाँ पर यह जो leaves आपको दिख रही हैं, इनको sporophylls कह सकती हूँ मैं, the leaves which are associated with spore formation, sporophyll, ठीक है, तो यहाँ पर भी ना बहुत सारी leaves लगी हुई थी, इस node पे, और वो leaves का size थोड़ा है, तो उनके उपर ऐसे bag नहीं बन सकते थे, तो वो leaves ने condense करके, एक cone-like structure बना दिया, तो जो sporophylls हैं, उनहीं के compact arrangement को क्या कहते हैं, cone, ठीक है, तो बटविस इस cone के अंदर क्या हैं, बहुत सारे sporengia हैं, वो सब spores बनाएं, उनके अंदर spores बनेंगे, और जब spore बन जाए तो cones वगरा फट जाएंगे, और spore मिट्टी में गिर जाएंगे, ठीक है, तो दोनों ही जगा ultimately spore बनाने हैं, बट spore बनाने का तरीका अलग-अलग है, या तो teridophytes में sporengia बनते हैं, या कुछ teridophytes में cones बनते हैं, ये सब में नहीं बनते हैं, इन cones किसमें बनते हैं, इन few teridophytes, few teridophytes, और ध्यान रखो जिनके बाइस बड़ी पत्तियां होती हैं, वहां तो sporengia बन जाएंगे, बट जहां माइक्रोफिल्स हैं, जैसे सिलाजी नेला हुआ, हैना, इक्वी सीटम हुआ, वहां पर क्या बनाएंगे, वहां पर छोटी लीव्स हैं, तो उनको compact होकर क कौन्स बनाने पड़ेगे, देखो NCRT में क्या लिखा हुआ है, NCRT में लिखा है कि the sporophytic body bear sporangia that are subtended by leaf-like appendages, यानी sporophyll, इस sporangia कहां बन रहे हैं, sporophylls पर बन रहे हैं, in some cases, highlight करो इसे, in some cases, sporophylls may form distinct compact structure called strobuli और cones, वो some cases में कौन से टरिडोफाइट आएंगे, जिनके पास जिनेला और एक्विसीटम, अभी मैं तुम्हें एक्विसीटम का फोटोग्राफ दिखाया था ना, देखो, किती छोटी-छोटी-छोटी leaves हैं, देखो, किती छोटी-छोटी leaves हैं, तो फंस में ध्यान रखना बड़ी leaves होती हैं, तो वहां तो sporangia बनते हैं, और यहां पर ब माइक्रोफिल्स, तो इसलिए एक तो यह कौंस बना रहे हैं, ठीक है, एक तो यहां पर कौंस बन रहे हैं, माइक्रोफिल्स तो सबको कहेंगे, वो sporophyll हो गई, और यहां पर याद रखने के लिए जस्ट, आप ऐसे कौन-like structure बना सकते हैं, तो आपको धियान रहेगा है, इ सिधा लिफ्स पर लगे रहते हैं, नाओ, sporangia चाहे कोंस की फॉर्म में हो, या सोराई की फॉर्म में हो, काम क्या है इनका, the sporangia produced spores by meiosis and spore mother cell, उस बैक के अंदर जित्ती भी cell है, उनको तुम कहेंदो spore mother cell, वो meiosis कर लेंगी और meiosis से बन जाएंगे spore, यानि अभी तक जो plant body 2N है, अब उसके अंदर N structure बन गए, ठीक है, the spores, अब इन spores को गिरा देंगे जमीन पर, now these spores germinate, अब ये जो spore नीचे गिरा हुआ है न, ये क्या करेगा, germinate करके एक structure बनाता है, नया, independent structure सोचो, main plant body के उपर ही बन जाता, तब बात अलग थी, ये spore तो नीचे गिर गए है ने, detach हो गए है, अब इन spore से क्या बनता है, very very important, inconspicuous, inconspicuous का मतलब, very less developed, जो बहुत clearly visible नहीं है, ठीक है, inconspicuous, small, multicellular, free living, free living आगे है देखो, mostly photosynthetic, thaloid gametophyte, called pro thallus, इसका क्या मतलब है, समझना, बहुत important है ये point की, यहाँ पर क्या हुआ, जब spore यहाँ पर गिराना, यह देखो मैं तो मैं यहाँ बताती हूँ, जब spore यहाँ पर गिरा, मिट्टी में गिरा, तो spore ने क्या किया, spore तो N है, और main plant body कैसी होती है, 2N होती है, algae और bravophyta में spore सबसे last में बने थे, और main plant BN था, तो spore से सीधा main plant body बन गई थी, gametophytic body बन गई थी, यहाँ पर भी spore gametophyte बनाएगा, पर यहाँ पर gametophyte main plant body नहीं है, तो यहाँ पर जब spore ने germinate किया ना, तो वो एक इस तरह का थोड़ा heart shape का structure बनाते है, तैसे जमीन पर लेटा हुआ, flat structure है, prostate structure है, ठीक है, यह तो 2 सके ना, पानी वगरा ले सके, इसलिए उस heart shape structure में rhizoids भी होते हैं, बचों, सोचो, ऐसे तो rhizoids हमने कहा पड़े, briophytes में, बट अब देखो, nature connect कर रही है ना, चीजों को, तो teridophyta में, spore से जो एक plant body develop होती है, उसमें rhizoids भी होते हैं, और यह जो plant body है, यह बहुत ही undifferentiated सी है, इसमें कोई root stem leaf नहीं है, है ना, तो इस body को कहते हैं, बचों, pro thallus, spore से क्या बन गया, यहाँ पे, यहाँ पे spore से बन गया, pro thallus, अब proto nema के साथ mix तो नहीं कर दोगे, proto nema, nema यानि thread like structure, यह thread थोड़ना बन रहा है, यह thallus like body बन रहे है, तो इसका नाम क्या है, pro thallus बताओ N होगा कि 2N, spore N है, उसनों divide करके बनाएं, तो pro thallus भी N होगा, किसको represent कर रहा है, gametophyte को represent करेगा, तो यह बात तो सही है ना, कि spore से हमेशा gametophyte बनेगा, बस वहाँ पर अभी तक main plant body बन रही थी, यहाँ पर एक नहीं plant body बन रही है, और यह green है, मिट्टी में बन होगा, photosynthesis अपनियाप करेगा अपना, ठीक है, और green के अलावा, यह thallus like है, thalloid structure है, है multicellular, लेकिन बहुत बड़ा सा plant की तरह नहीं है, छोटा सा inconspicuous, small and multicellular structure है, ठीक है, यह आपको ध्यान रखने हैं सारे features pro thallus के, और क्योंकि यह gametophyte को represent कर रहा है, तो but obvious, it forms sex organs, यह क new बनाया plant ने, क्योंकि अब इसी structure पर plant का sexual reproduction होगा, तो सोचो, teridophytes में main plant body sexual reproduction नहीं कर रही, main plant body ने तो spore बना के उनको अलग कर दिया, spore जहाँ पे गिरे, वहाँ पर cool, damp and shady places होना, shady place होना चाहिए, वहाँ पर spore germinate करके, यह stage बनाएगा, जिसको आप कहोगे gametophyte, ठीक है, it require, it require cool, damp and shady places, अगर वहाँ बहुत तेज कडाके वाली धूपी तो यह grow ही नहीं कर पाएगा, spore germinate ही नहीं करेगा उन जगाँ पर, ठीक है, बात समझ में आ गई ना आपको, अब यह जो gametophyte है, gametophyte का का काम क्या होता है, बताओ, सब कुछ लॉजिकली चलना है हमको, gametophy समझने के रिए बना रहे हैं, डाइग्राम्स, ठीक है, क्या बनेगा, anthiridium बनेगा, और archegonium बनेगा, anthiridium के अंदर क्या बनेंगे बताओ, male gametes बनेंगे की नहीं, वही सेम biflagellated male gametes, और इसके अंदर क्या बनेगा, ovum बनेगा, इनको क्या कहेंगे हम, antherozoids, कहेंगे या यह क्या है, ovum है, यह male sex organ है, yellow color से बनाया मैंने, female sex organ, anthiridium और archegonium है, अब तुम सोचो, कहीं पर मिट्टी है, उस मिट्टी में बहुत सारे स्पोर पड़े हैं, हर स्पोर ने germinate करके छोटे-छोटे प्रोथालस बना दी है, हर प्रोथालस bisexual है, इस प्रोथालस में male female दोनो sex organ है, बढ़ अगर यह आपस में ही fertilize कर देंगे, तो variations कैसे आएंगे, इसलिए यहाँ पर क्या किया नेचर ने, कहा भई तुम अपने male gametes को पानी में डाल दो, तो वहाँ पर जो भी मिट्टी में थोड़ा बहुत पानी है उसमे male gametes को डाल देंगे, male gametes अपने फ्लाजिल पर ही पहुचने चाहिए, सिलाजी नेला के हैं तो सिलाजी नेला पर ही पहुचने चाहिए, ठीक है, तो लेकिन exchange होगा gametes का, तो अब gametes जो है, उनको release कर दिया जाएगा पानी में, मालनो कोई और अन्थेरोजाइट पानी में तैरता हुआ यहाँ आया, इस oven को उसने क्या कर दिया, fertilize कर दिया, तो सोचो क्या बन गया होगा, तो यहाँ पर zygote बन जाएगा, अगर यहाँ पर zygote बन गया, तो अब यही zygote, जो कि 2N है, zygote तो 2N है, क्या अब यह zygote multiply करके नया plant बना सकता है, सोचो बिलकुल बना सकता है, क्योंकि main plant body कैसी है, 2N है, तो यानि इसी gametophyte पे, जब zygote बन जाएगा, after fertilization, तो zygote multiply करके एक नया plant बना देगा, और नीचे जो gametophyte है, जो prothallus है, वो degenerate हो जाएगा, समझ में आ गई बात, तो इस prothallus से क्या होगा, मैं इस diagram में नहीं लिख रही वरना, mix हो जाएगा, तो यह prothallus क्या करेगा, after fertilization, after fertilization, किसका fertilization, but obvious gametes का, after fertilization of gametes, इस prothallus पे क्या बना होगा, zygote, जो की 2N cell होगी, और zygote, embryonic development करके, यानि multiply करके, क्या बना देगा, new sporophyte, और क्या यहाँ पे new sporophyte, main plant body को represent करेगा, तो yes, एक नया plant बन चाएगा, जिंजिन प्रothallus पे fertilization हुआ है, zygote बना है, वो सब ग्रो करके, नये plants बना देगे, done, बात समझ में आ गई, किस तरह करते हैं, आप देखो, तो मैं NCRT में क्या लिखा है, तो NCRT में लिखा हुआ है, कि जो sporophyte body थी, उसमें, इसका तुमना एक चार्ट बना ले लागा है, जब यह तो आप लोगों को मैं सोड़ा NCRT से पढ़ा रहूं, जब मैं डीटेल में पढ़ाती हूँ, तो इनकी चार्ट बनव small, multicellular, free-living, photosynthetic, thaloid body बनाई, जिसको आप कहेंगे prothalus, जो किसको represent कर रही है, gametophyte को, तो ploidy क्या होगी, N होगी, इनकी condition लिख दी, it require cool, damp, shady places to grow, तो तो तुम highlight कर दो इस point को, gametophyte require cool, damp, shady places to grow, because of this specific requirement and also the need of water for fertilization, the spread of living pteridophyte is limited and restricted to narrow geographical regions, ठीक है, अब क्या होगा, अब इस gametophyte के उपर, अब इस gametophyte पर male and female sex organs बनेंगे, इनके नाम दे रखे हैं, जो हमने पढ़े, respectively, water is required for transfer of antherozoids, antherozoids यह नि, male gametes, ठीक है, they are released from the antheridia, और यह कहां पहुँच जाएंगे, to the mouth of archegonium, archegonium का जो उपर mouth होता है, वहां पहुच जाएंगे, fusion of male and female gamete, in the archegonium, internal fertilization, मैंने आपको कहा था, algae के अलावा, सारे plants में internal fertilization होता है, algae में mostly external, कुछ में internal, result in the formation of zygote, यानि हो गया, sexual reproduction complete, अब यह zygote क्या करेगा, zygote thereafter produce some multicellular well differentiated sporophyte, which is again the dominant phase of, वो next dominant phase, दुबारा start हो गई, main plant body बन गई, भई हमेशा ध्यान रखो, dominant phase किसको कहते हैं, जो main plant body होती है, अगर तुम exam में भूल जाओ कि यार इसकी main plant body sporophyte है या gametophyte है, तो तुम यह याद कर ले ना, कौन N है, कौन 2N है, जो भी plants N है, उनकी main plant body क्या होगी, gametophyte है, जो भी plants 2N है, उनकी main plant body क्या होगी, sporophyte है, यह दोनों N है न, तो इन तीरों में जो dominant phase है वो क्या होगी? वो होगी sporophyte इसमें कुछ भी रटने जासा नहीं है बचो अगर तुम्हें यह याद है कि कौन से plant haploid है और कौन से diploid है तो तुम्हें याद रहेगा कि इसमें dominant phase कौन सी है ठीक है? तो देखो teridophytes ने अपने life cycle में इचे वाले यादि गेमिटोफाइट पर dependent था but teridophytes में बोथ stages are free living लेकिन हाँ दोनों में से dominant कौन है? जो main है यानि कि sporophyte यह तो कितना छोटा सा structure बना है? clear? आगे क्या लिखा है भाई? now, in majority of teridophytes all spores are of similar kind such plants are called homosporas अब एक और important question दिखना कि वैसे तो जादा तर most of the teridophytes कहां गया? किरा majority of teridophytes इसी तरह से reproduce करते हैं जैसे मैंने तुम्हें समझाया और क्योंकि spor में कुछ अलग था क्या? कि यह male spor है, female spor है? नहीं, spor ने prothelis बनाया एक ही prothelis पे male female organs बन रहे हैं तो वहां तक तो कोई भी change नहीं था तो ऐसे सभी teridophytes क्या कहलाते हैं? homosporas एक ही type के spor बन रहे हैं most of the teridophytes इसी का example है बट अब आता है बहुत जादा पुछा जाने वाला question silaginela and salvenia produce two kinds of spores large and smaller and they are called heterosporous बहुत question आता है कि इन में से कौन से teridophytes heterospore ही show करते हैं? heterospore ही मतलब जब bag के अंदर spore बने ना तो कुछ bags के अंदर small size spore बने कुछ के अंदर बड़े बने जो small हैं उनको कहेंगे microspore जो बड़े हैं उनको कहेंगे mega या macrospore ठीक है? तो अगर शुरू से ही decide हो गया कि ये छोटे हैं ये बड़े हैं इनसे male बनेगा इनसे female तो ऐसे teridophyte कहलाते हैं heterospores do remember और इसमें दो examples आपको ध्यान रखने हैं SS, silaginela और salvenia इन दोनों में इन दोनों को तो आपने microfilm के लिए याद किया था इन दोनों को आप किसके लिए याद करोगे? heterospore के लिए ये दोनों heterospores हैं silaginela और salvenia ठीक है? और क्या होता है यहाँ पर ऐसा होने से? कि क्योंकि बड़े size के spore हैं और छोटे size के spore हैं तो हमेशा आपको पता है जो शोटा होता है वो male को represent करता है male gamete जो बड़ा है वो female को represent करता है तो यहाँ क्या लिखा है? the mega spore and micro spore germinate and give rise to female and male gametophyte respectively जो micro spore है ना बच्चों वो जब गिरेंगे और prothalus बनाएंगे heart shape structure तो उस पे सिर्फ male sex organ ही बनेगा सिर्फ anthiridia ही बनेगा और gametes भी सिर्फ male gamete ही बनेगे और जो female, जो mega spore है बड़े size वाला उससे जो prothalus बनेगा उस पे सिर्फ arkegonium ही बनेगा यानि सिर्फ female gamete ही बनेगा तो शुरू से ही क्या हुआ है हाँ पर differentiate हो गया कि कौन male बनाएगा और कौन female prothalus बनाएगा तो यानि एक तरह से heterosporus में male prothalus अलग है, female prothalus अलग है, ठीक है एक और बहुत important बात देखना क्या लिख रहा है, the इसे में तुम highlight करो the female gametophyte in these plants are retained on the parent sporophyte, अभी यह क्या लिख दिया भाई इन्होंने यह क्या कह रहा है समझ ना ध्यान से, कि मान लो silaginila की बात हो रही है, ना मान लो यह silaginila एक, ठीक है, इस silaginila ने अपने उपर दो तरह के cones बनाए, दो तरह के वो बनाए, cones बनाए, एक में माइक्रोस्पोर भणात हैं, तो उनको फीमेल गहां मिलेगा फीमेल प्रोधैलस में, लेकिन फीमेल प्रोधैलस वहाँ मिट्टी पर नहीं है फीमेल प्रोधैलस को इसी silaginila ने अपने उपर ही बनाया वो जो मेगास्पोर बने थे ना वो Megaspor को उसने गिराया नहीं वलकि वो जो Megaspor जिन्य स्ट्रक्चर्स में कौन्स में बने थे वो Megaspor वहीं रहे वहीं पर उसने उनको जर्मिनेट करके Female Prothalus बना दिया, Main Plant, Parent Plant पर Attach नहीं है, अब दीरे-दीरे Higher Plants की तरफ जा रहे हैं आप पढ़ते हो ना, Gymnospom और Angiospom में Seeds बन जाते हैं, तब तक वो अपने Parent Plant से Attach रहता है, तो यहाँ पर शुरुआत हुई है उस Habit की, कि Teredophytes में क्या होता है, सारे Teredophytes में नहीं सर्फ हेटरोस्पोरस वालों में, Silaginilla और Salvenia में, की Microsport तो गिरा दिये, मिट्टी में, Male वाला तो development अलग हो रहा है, लेकिन Female वाले पार्ट को अपने से चपका के रखा है Parent ने, ठीक है? तो Parent के उपर ही Female Prothelis बना, इसी Female Prothelis पे Archegonium बना, इसी Archegonium में Female Gamet बनके तयार है, अब वो जो Male Gamet है, उनको इस Female Gamet तक पहुँचना पड़ेगा, ठीक है? और इसलिए देखो, जो छोटी हाइट वाले प्लांट है ना, उनमें ये feature है, जिसे वो Male Gamet, बहुत लंबा प्लांट होता, फर्न्स का, तो Male Gamet कैसे पहुँचता वहां तक? तो इसलिए, सिलाजी निला में, जो कि जनरोली बहुत ज़ादा हाइट के नहीं होता है, और साल्वीनिया तो और असान है याद करना, पानी में ही है साल्वीनिया, अब यह आपने देखा तो साल्वीनिया का डाइग्रम, यह रहा NCRT में साल्वीनिया का डाइग्रम, यह रहा, तो यह तो पानी में ही तैरती रहती है वहीं पर, है ना, तो क्या हुआ, जो female gametophyte है, वो parent body से attached है, यहीं पर female gamet बना लिया, जब male gamet इस तक पहुचा तो यहीं पर वो zygote पूरा grow कर लेता, तो plant के उपर plant उख जाता, क्योंकि parent plant भी है नीचे, और यहीं fertilization हुआ है, तो plant के उपर नया plant थोड़ी ना grow करेगा, तो अब जब zygote क्या शुरू कर देता है, embryonic development शुरू कर देता है, तब वो उसको खुद से detach कर देता है, कि अब तुम जाता है, और जहां पर गिरता है, वहां पर embryo-like structure गिरा, उससे नया plant body बन जाती, यह zygote कैसा है 2N, तो नई plant body कैसी बनेगी, 2N बन जाएगी, ठीक है, और देखो, इसलिए अब यहां पर एक बात और समझो तुम, कि जो अब next, जब plant को लगा कि यार, हमने अपने embryo को जो embryo है न, जब zygote embryo में grow करेगा, तो embryo किस से cover हो जाएगा, seed से, तो nature ने कब evolve कर दो, अब अगला division जब आएगा, वहां पर इस embryo को protect करने के लिए seed बनना चीए, और seed किस से बनेगा, ovule से, तो next जो division आएगा, वहां से ovule बनना शुरू हो जाएगा, यहां तक ovule या seed न देखे गए, सारे teridophytes में नहीं, सिर्फ hetero spores में, बात समझ में आई क्या, तो यहां क्या लिखा है, very very important, कि जो female gametophyte, female prothallus है, in these plants are retained on the parent sporophyte, for variable period, कोई fix नहीं होता कि वो कब detach करेगा उससे, the development of the zygote, fertilization वगरा सब हो जाता है, जब zygote develop करने लगता है, young embryo में, it takes place within the female gam gametophyte, but obvious, वो female gametophyte के अंदर grow कर रहा है, और फिर कभी वो उसको खुझ से detach कर देगा, तो इसका मतलब, अलग-अलग period के लिए, किसी में थोड़े कम देर के लिए, किसी में थोड़े जादा देर बाद टेच करता है, किसी में और जादा टाइम बाद टेच करता है, but ultimately detached तो बच्चे seed habit को सोचना है, seed ही बन गया है, seed नहीं बना, seed तो protective covering है embryo की, जो embryo है उसको parent ने अपने साथ ही develop करवाया, खुझ protection देते हुगे, जैसे animals में धिरी-धिरी parental care develop होने लग गई थी, तो वैसा ही कुछ plants में हो रहा है, कि parent plant से, parent plant उस structure को खुझ से अलग नहीं कर रहा, male वाले को तो कर दिया, क्योंकि इसको पता है male वाले से नहीं बनेगा, female, तो यहाँ पे सिर्फ female को रखा है, अब अगले वाले में तुम देखना, जो gymnosperm आएंगे वहाँ पे, male हो चाहे female gametophyte हो, plants को समझ में आ गया कि यार, यह दोनों बड़े important structure है, इनको खुझ से अल लग मत करो, तो वो दोनों gametophyte को अपने अंदर ही रखेगा, ठीक है, समझ में आई बात, फिर बाद में fertilization के लिए तो भेजना ही पड़ेगा, transfer के लिए तो भेजना ही पड़ेगा, ओके, तो जैसे आप पड़ोगे, gymnosperm में जो male gametophyte है ना, वो pollen grain ही है, तो pollen grain आ जाएं तो दुबारा महनत करना चाहो तो एक चार्ट और बना लेना, नहीं तो सिर्फ हेट्रोस्पोरी में ये वाला नोट लिग देना, समझ में आ गया, अच्छे तरह से, चलिए, अब तो तुम मुझे comment box में बता सकते हो, है ना, तो ये एक diagram भी है, जिससे आप थोड़ा और easily देखो एक बार मैं तुमको दुबारा समझा दू कि किस तरह से events हुए है, तो ये जैसे main plant body है, ठीक है, एक mature plant है, ferns का diagram दिखाया है, इसमें आपको पहले दिखाया है कि इस fern ने अपने उपर leaves पर कहीं कुछ sporengia बनाए, ये leaf है कोई, उसके अंदर sporengia है, sporengia के heart shape structure को क्या कहते हैं, this is prothallus, जो किसको represent करता है, बहुत असान है याद रखना, जो भी spore से बनेगा वो N होगा, और N किसको represent करता है, गे metophyte को, ठीक है, फिर इसी में entheridium भी बना, male sex organ, और इसी में archegonium भी बने, female sex organ, अगर heterospory की बात होती, तो ये सिर्फ male बनाता, और जो female plant पर attach रहता, वो female बनाता, sorry, female plant पर क्या, जो parent plant पर attach रहता, वो female sex organ बनाता, ठीक है, अब अगर, नौर्म अलबितम, homosporus, most of the teridophytes की बात कर रहे हैं, तो अगर इस prothallus ने male female दोनों बना दिये न, अब male जो entheridia है, वो सब फट गए, उनसे entherosoids पानी में release हो गए, य आपर हमें entherosoids, entherosoids, ठीक है, और यह archegonium में egg weight कर रहा है, एक archegonium में एक egg होता है, जैसे ही यह mouth of archegonium पर पहुचा, कोई भी एक entherosoid, उसने अंदर जाके fertilization किया, तो क्या बन गया zyagot, जो कि 2N होता है, और इसी zyagot ने यहीं पर, यह नीचे prothallus के उपर हो रहे है सारे event, इस zyagot ने prothallus के उपर नया plant बनाना शुरू कर दिया, यह जो gametophyte है, यह later on क्या हो गया, degenerate हो गया, जो gametophyte है, वो तो degenerate हो गया, और main plant body नहीं बन गई, mature हो गई है, ठीक है, और फिर वापिस से यह life cycle शुरू हो जाएगा, समझ में आगई बात, तो इस तरह tarid अपना life cycle करते हैं, clear, तो यह कौन से टाइप का life cycle हुआ बचों, यह हुआ है, यह भी है, यहाँ पर भी कितनी stage आ रही है, दोनों stage आ रही है, है ना, हुआ कि नहीं, भई, इन्होंने शुरूआत कैसे की, sporophyte से, sporophyte यानी, main plant body, ठीक है, main plant body, जो की कैसी होती है, 2N होती है, sporophyte ने क्या किया, spores बना लिए, किसमें बनाई बताओ, spores, या तो कौन्स, या तो directly spore angia, इनमे spore mother cells में meiosis हुआ, कौन सा meiosis, sporic meiosis, तो क्या बन गए, spores बन गए, spores कैसे होते हैं, N, वैसे भी meiosis हो गया है, अब spore ने germinate करके क्या बनाया, कहा जर्मिनेट कर रहे हैं इस spore, नीचे soil पर, क्या बनाया इन्होंने, gametophyte, gametophyte कैसा structure है, यहाँ पर peridophytes में, heart shape structure, हमेशा याद रखो, और इस heart shape structure को क्या कहते है प्रोथालस, प्रोटोनीमा नहीं, प्रोटोनीमा मॉसस में पढ़ा था, यह प्रोथालस है, but obvious N होगा, जो भी चीज़ इस spore से बनती है, वो हमेशा N होती है, अब इस प्रोथालस ने क्या किया, gametophyte है, तो sex organs बनेंगे, male and female, इस पे male gamet, इस पे female gamet, male gamets, नाम नहीं को, इन दोनों में fertilization हुआ, fertilization से zygote बना, जो की 2N है, और उस zygote ने develop करके नया sporophyte बना दिया, नीचे gametophyte ही generate हो गया, नया plant आ गया, तो यह कैसा life cycle हुआ, इसमें haploid stage भी है, diploid stage भी है, तो this is haplodiplontic life cycle, तो bryophytes में भी haplodiplontic है, और pteridophytes में भी haplodiplontic है, क्योंकि दोनों में हमें gametophyte और sporophyte दिख रहे हैं अक्षे खासे, बस ये बात अलगे है कि bryophytes में main plant body N थी, जबकि हम main plant body 2N है, bryophytes में जो alternative stage थी, यानि कि sporophyte 2N stage वो foot seda capsule थी, pteridophytes में जो alternative stage है, यानि कि gametophyte यानि प्रो थैलस, वो एक heart shape structure है, ऐसे करके तुमको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, clear, और ये last में examples, इसका classification detail में नहीं है, सिर्फ ये दे रखा है कि pteridophytes में 4 classes आती है, जिन में से एक है sylopsida, sylopsida में peace island है बच्चों, ये sylotum जो है, इसके बारे में आपके course में कुछ भी जादा नहीं दिया है, ठीक है, तो आप इसको सिर्फ as an example याद रखोगे, तो भी चलेगा, उसकी कोई detail में जाने की जरुत नहीं है, तो पहली class होई sylopsida, that is sylottum, दूसरी class का नाम है lycopcida, जिसमें आता है sylaginilla, जिसका diagram हम बार बा पढ़ रहे है, एक example और आता है, इसमें lycopodium, याद रखना है आपको, ठीक है, third class है sphenopsida, जिसमें आते हैं equisitum, जिनका common name है horsetail, equisitum को horsetail कहा जाता है, और सबसे advanced class, most advanced class है teropsida, most advanced class, इनको commonly ferns कहा जाता है, ferns, teropsida को क्या कहता है, commonly ferns, और ferns में बहुत सारे examples आते हैं बच्छों, जैसे dryopteris, terrace, ediantum, ediantum का एक और नाम याद रखना, ediantum को walking fern भी कहते हैं, इसके tips तूट-टूट की गिरते रहते हैं, और उनसे नया ediantum, फिर गिर जाता है, फिर नया ediantum, तो अस रखता है, garden में ये fell गाए है, पूरे में, इसलिए इनको walking fern कहते हैं, या पहले बहुत पूछते थे अब तो नहीं पूछते हैं, इनका एक और नाम है, maiden hair fern, से पुराने टाइम में जो maiden, जो राज कुमारिया वगरा होती थे ना, वो जब उनकी बड़े-बड़े वाल होते थे तो जब वो छोटी, गुथी भी छोटी बिनाते थे, तो वो जैसी दिखते थी ना, वैसे अडियन्टम की लिफ्स वैसी दिखते हैं, देखो, लाइक दिस, ब्रिड़ेड, ठीक है, तो इसलिए इसको maiden hair fern भी कह देते हैं, और एक एक एक्जामपल और लिख ले ना, तुम, एडियन्टम के अलावा, एक वो भी लिख लो तुम, साल्वीनिया, साल्वीनिया भी तो भी एक्वेटक फर्न है, ठीक है, खोगा है सारे एक्जामपल्स, फर्न में टेरिस, ड्रयोक टेरिस, एडियन्टम, साल्वीनिया, मार्सीलिया और एक आगे बायो के कुछ चैप्टरस में आएगी, एजोला फर्न, एजोला भी एक फर्न है, ठीक है, यह भी पानी में रहती जो कि nitrogen fixation करता है तो rice को fertilizers मिल जाते हैं ठीक है clear तो ये examples आपको ध्यान में रखने हैं this is all about the teridophytes economical significance अलग से नहीं है उज़े शुरू में हमने बढ़ा था ornamental, medicinal, soil binders बस यही है अब आप इसको पढ़ लेना और please अगर याद रखना चाहते हो इस topic को तो ये जो teridophytes का life cycle मैंने तुमको समझाया है ना homosporus का और heterosporus का उनके अलगलग charts बना लेना तो ही आपको चीज़ें याद रहेगी वरना बाद में जब दुबारा पढ़ने बैठोगे कुछ समझ में नहीं आएगा कि क्या लिखा हुआ है ठीक है? चलिए नेक्स session में we'll discuss about the gymnospons